तो hey guys welcome to my channel ABROCKZZ Teams. तो गाइस हम मतलब हम लोग बहुत दिनों बाद मिल रहे हैं, बट बात करते हैं गाइस अभी एक मैच होने वाला है ऑस्ट्रेलियन लीग का, वेस्टर्न यूनाइटेड वर्सेस मैकार्थर के बीच तीन घंटे ग्यारह मिनट के बाद। तो इस मैच की जो कि फाइनल टीम रहेगी वो आपको मिल जाएगी मेरे चैनल पे, जिसका नाम है ABROCKZZ Dream11 teams. तो फटाफट आकर इस पर जुड़ो एंड ये करना कि आपको मैं comment सेक्शन के अंदर इसका लिंक दे दूंगा कि आपको प्रॉब्लम ना आए, और आप भी मुझे बताना कि भाई क्या क्या मतलब अभी आप सोच रहे हो, क्योंकि अभी एक तरह मैंने बहुत बहुत बिजी था इस, इस इन दिनों, तो अब मुझे लगता है कि दोबारा से रीस्टार्ट लेना है। कल आपने देखा होगा इतने मतलब मैचेस मैंने बिल्कुल कवर ही नहीं किए, मतलब पूरा ग्रुप ही खाली। मीन्स आप देख सकते हैं थर्टी मई का एक भी स्क्रीनशॉट, बस तीन चार स्क्रीनशॉट डले थे, एक्चुअली मैच बहुत कम कवर किए थे। तो आज से दोबारा हमारा कम बैक होगा। तो बात करूँ मैं इस मैच की, Western United versus Macarthur. Macarthur यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है, मैं आपको जैसे कि पहले भी बता चुका हूँ, हर बार बताता हूँ अपनी हर वीडियो में कि मैकार्थर टीम यहाँ पे थोड़ी सी तेज़ है, जिस कारण मैं पूरा फेवर पूरा आपको बोलूँगा कि मैकार्थर के फेवर में आपको जाना चाहिए। बाकी बात करूँगा गोलकीपर की, यहाँ से लूँगा फर्स्ट प्लेयर एडम फेडरिकी। ये वीडियो जस्ट गाइज प्लेयर्स की इन्फॉर्मेशन के लिए है। सो आप काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि व्हाट इज़ द मतलब इन्वेस्टमेंट बेसिस, इन्वेस्टमेंट का वो बता दो, आ, मतलब सब कैसे करनी है, बट ये हम नहीं बता सकते। हम नॉर्मली बस मैं आपको प्लेयर्स की इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, वो आप पे डिपेंड है बस, तो इसमें लेस करना बिकॉज ये थोड़ा रिस्की मैच है। बात करूँ गोलकीपर की, यहाँ से लूँगा एडम फेडरिकी को। फेडरिकी को मैं इसलिए ले रहा हूँ, काफ़ी लोग सोच रहे होंगे मैंने मैकार्थर का गोलकीपर क्यों चुना, क्योंकि मैं मैकार्थर के फेवर में हूँ, क्योंकि मैं उल्टी टीम बनाता हूँ आपको पता है। लेकिन सीधी बात यह है यहाँ पे कि फेडरिकी जो प्लेयर है, इन दोनों टीम्स के बीच मैच हुआ था दो महीने पहले, एक से दो महीने पहले इसका वेस्टर्न डब्ल्यू एस टी के साथ मैच हुआ था मैकार्थर का, जिसमें फेडरिकी का ड्रीम टीम में नाम आया था और सिर्फ ग्यारह पॉइंट्स दिए थे इसने, इलेवन पॉइंट्स, कुछ भी नहीं होते। आगे से बात करूँ डिफेंडर की, मार्क मिलीगन को लूँगा यहाँ पे। Mark Milligan is a nice player. Second बात ये कि मिलीगन जो प्लेयर है का अपनी टीम के लिए लकी बहुत है भाई, जब जी जब भी खेलता है ड्रीम ड्रीम टीम में नाम आता है, क्लीन शीट लगती है, बहुत बड़ी बात है। आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, जिसका नाम है Alexander Susnjar. Alexander Susnjar is also a nice player, और यहाँ तक कि वेट कर रहा हूँ कि कब ये प्लेयर खेले। एक्चुअली क्या है, मैंने बहुत दिनों से अभी मैच में दोबारा से रीस्टार्ट लिया क्योंकि मैं बिजी था। मेरे जितने भी जो भी हैं मतलब एग्जी जितने भी मेरे हेल्पर्स हैं उन्होंने बस मैं आपको टीम भेजी नॉर्मली, बिकॉज मैं एनालाइज कर ही नहीं पा रहा था, but now I am back. और आगे से बात करूँ टी एम आई की, यहाँ पे लूँगा टी एम आई को। Actually it's also nice player. Actually क्या है, यहाँ पे डब्ल्यू एस टी का एक डिफेंडर लेना ज़रूरी है, आप देख लेना, ज़रूर देख लेना, आपको पता चल जाएगा कि क्यों लेना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पे वी सैंचेज नहीं खेल रहा। आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, एल रोस को लूँगा। अगर देखो क्लीन शीट लगती है तो मैकार्थर की ही लगेगी, इसलिए एल रोस को ले रहा हूँ। यहाँ पे दो परसेंट सिलेक्शन है। आगे से बात करूँ मिडफील्डर की, बैनेट अगर खेलेगा तब भी नहीं लूँगा, क्योंकि बैनेट सिर्फ एक असिस्टर है, इसने पूरे सीजन के अंदर बहुत कम गोल्स किए हैं। एंड आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, इसका नाम है एलेसेंड्रो डियामांती। ये प्लेयर लोग को लोग इसको वाइस कैप्टन रखेंगे, लेकिन सिर्फ पिछला मैच देख के।
कि पिछले मैच में बंदे ने गोल किया तो भाई वाइस कैप्टन रख दो, लेकिन ये नहीं पता कि वो आगे क्या करेगा। इसलिए आपको मैं बता दूं कि वाइस कैप्टन रखना है तो एक ज़रा रिस्क पे रखो, मतलब जीएल में ट्राई करो भाई, स्मॉल लीग में नहीं बनता ये। स्मॉल लीग में कल मेरे सामने मैंने रात नाइट मैच खेला था, उल्टे सीधे मतलब कैप्टन रखे हुए थे, क्योंकि ना फोर मेंबर में रिस्क बहुत लेते हैं काफ़ी पर्सन, तो आपको रिस्क नहीं लेना इस मैच के अंदर, ऑलरेडी रिस्की मैच है। डी प्रेरियस की बात करूँ तो यहाँ पे लूँगा डायलन प्रेसीरियस को। यहाँ पे प्रेरियस का गोल रेशियो बहुत कम है, लेकिन ये है मजबूरी, तीन प्लेयर तीन मिडफील्डर को लेना मेरी मजबूरी है समझो। आगे से बात करूँ डी गैंद्रियू की, Gendreau is a nice assister. अब पिछला मैच ही ले लो भाई, सत्ताईस मई का मैच था और इसने सिंगुलर असिस्ट की थी और देखने वाली असिस्ट थी भाई, अगर गोल होता ही ना, अगर ये असिस्ट ना करता। आगे से बात करूँ स्ट्राइकर की, एज यू नो कि बी बैरिशा नहीं खेल रहा तो हम एल वेल्स के साथ जाएंगे, क्योंकि एक ना एक स्ट्राइकर लेना ज़रूरी होता है। और मैट डर्बीशायर को जो मैं ले रहा हूँ, क्योंकि मैट डर्बीशायर एम एम सुसेता पहले मिडफील्डर हुआ करता था, जब से एम सुसेता एक स्ट्राइकर पोजीशन पे आया है तब से इनकी टीम का विनिंग रेशियो का लेवल यहाँ से यहाँ हो गया, मतलब सीधा ऊपर चढ़ गया है। और बहुत बड़ी बात है क्योंकि मैकार्थर पहले भी स्ट्रॉन्ग थी, अब और स्ट्रॉन्ग हो गई। आगे से बात करूँ कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की, मेरा कैप्टन रहेगा Matt Derbyshire and vice captain was M Suseta guys. तो ये रही मेरी टीम, मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय बाय।